। askingας रहा है से ट्रैफिक पोलिष ख़ो कि कन्तुवacer परैफिक केदार को कंट्रोल करने के इसकंफाल करता है जान जानेगे न कि Il सिट्रे जो पीछे से आ रही गाड़ियों को रोकने के लिए इसमें बाए हाथ को सोल्डल के वेवल पर रखते हैं और दाए हाथ को पैंड की लाइन से एक दम सटा के रखते हैं इस तरह से आप लोग देख पा रहे होंगे ये पोजीशन दिखाए दे रही है दूसरा साइन है सामने से आ रही गाड़ियों को रोकने के लिए इस तरह से सामने से आ रही गाड़ियों को रोकने के लिए दाए हाथ को उपर की तरफ उठा कर इसारा कियाता है और बाए हाथ को पैंड की साइड से एक दम सटा के रखा जाता है आप विश्राम की मुद्रा में इस तरह रहेंगे और ये पोजिशन आपकी होगी थार्ड पोजिशन है आगे से आ रहे और पीछे से आ रहे बाहनों को एक साथ रोकना इसमें बाय हाथ को सोल्डर के लेवर पर और दाय हाथ को सामने की तरफ इस तरह इसारा करते हुए रोका जाता है दाय हाथ सामने की तरफ और बाय हाथ सोल्डर के लेवर पर चौथा पोजीशन है बाएं तरफ से आ रहे याता याद जो दाएं तरफ की ओर मोड़ना चाहते हैं इसमें बाएं हाथ को सोल्डर के लेवल पर रखना है इस तरह से और जो दाएं हाथ है उसे इस तरह से एंगल देते हुए रखना है अगली पोजीशन है दाएं तरफ से आ रहे याता याद को रोकना इस तरह से दाएं तरफ से आने वाले यातायात को रोकना है और जिससे की बाएं तरफ का याता यात दाएं और आसानी से जा सके इसमें बाएं हाथ को सोल्डर के लेवल पर रखना है पोजीशन ये रहेगी इस तरह से आप लोग देख पा रहे हूंगे नेक्स्ट पोजिशन है बाई और से आ रहे यातायात को रोक कर उसे बाई और मुडने देना ये पोजिशन रहेगी इसमें दाया हाथ सामने की तरफ रहेगा सर के लेवल से और जो बाया हाथ है सोल्डर के लेवल पर इस तरह से रहेगा अगला साइन है पूरे यातायात को रोकना इसमें बाय हाथ को और दाय हाथ को इस तरह से पूरी तरह उठा लिया आता है कंधे के लेवल के थोड़ा सा उपर इससे ये पता चलता है कि ट्राफिक हवलदार ने पूरे यातायात को क्या कर दिया है रोक दिया है अगला साइन है सामने से आ रहे यातायात को रोकना और बाईयोर से आ रही गाड़ियों को आने के लिए इंगित करना इस तरह से उनको इसारा करना है आने के लिए बाईयोर की गाड़ियों को next position है पीछे से आने वाली गाड़ियों को रोकना और दाय साइट से आने वाली गाड़ियों को इंगित करना या आने के लिए प्रेरित करना इस तरह से उनको आने के लिए इंगित किया रहता है इसारा किया जाता है जीसन है सामने से आने वाली गाड़ीयों को आने के लिए प्रेरित करना